इस वीडियो में हम बात करेंगे lockdown extension के बारे में। जो lockdown है हमारा एक्सटेंड कर देगा, क्या इसका स्टॉक मार्केट पे प्रभाव होगा, इस वीडियो में हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको दिखा देते हैं कि जो lockdown होगा हमारा 5, इसमें नाइट कर्फ्यू होगा हमारा 10 जो होगा 10 PM से 5 PM होगा। इसको lockdown 5 बोले या अनलॉक 2 बोले। तो क्या चीज़ इसमें ओपन रहेगा, क्या चीज़ क्लोज रहेगा, सारा डिटेल इसमें दिया गया है। और ये हमारा पहले जो था 9 PM से 6 AM था, तो अब बढ़ा दिया गया 1 घंटा ऊपर रात में और 1 घंटा पहले कर दिया गया। सुबह 5 बजे 6 बजे सुबह ये खुलता था, मतलब हमारा जो नाइट कर्फ्यू वो 5 AM पर अब ख़त्म हो जाएगा। तो ये पहला बहुत ही अच्छी खबर है जो कि पॉजिटिव वे में है, क्योंकि अब लोग अपने कामों पर सुबह 5 बजे जा पाएंगे, अपना एक्टिविटी कर पाएंगे। उसके बाद कह रहा है lockdown इन कंटेनमेंट जोन, जो कंटेनमेंट जोन में है टिल 31 जुलाई तक। और स्टेट जो गवर्नमेंट है there situation, अपने सिचुएशन के अनुसार कंटेनमेंट जोन में जो भी रिस्ट्रिक्शन है वो इम्पोज कर सकता है, लगा सकता है। जो भी कंटेनमेंट जोन है उसमें स्टेट को छूट दिया गया है, वो अपना जो भी रिस्ट्रिक्शन हो लगा सकते हैं। उसके बाद जो भी क्षेत्र हमारा है कंटेनमेंट जोन से जो भी बाहर है उसमें जो नॉर्मल एक्टिविटी है वो चालू हो चुका है। तो समझ सकते हैं जो कंटेनमेंट जोन से बाहर वाले जोन है उसमें कोई भी अब नॉर्मल एक्टिविटी किया जा सकता है। तो ये बहुत ही बड़ा बेनिफिट है हमारे इकोनॉमी के लिए, हमारे शेयर मार्केट के लिए, क्योंकि इसे शेयर मार्केट पॉजिटिव वे में रिएक्ट कर सकता है इसके ऊपर। लेकिन जो lockdown एक्सटेंड हुआ है इस पर थोड़ा सा निगेटिव रिस्पांस भी दे सकता है स्टॉक मार्केट। तो सारा चीज़ आपको देखना है। उसके बाद तो अभी जो इंटरनेशनल ट्रेवल है ये सब अलाउड नहीं है, एक्सेप्ट करके MHA, जो MHA उसको एक्सेप्ट छोड़ दें तो इंटरनेशनल ट्रेवल अभी आपको अलाउड नहीं है। Metro service, cinema hall, gym, swimming pool, जो थिएटर है, बार है, सोशल और रिलीजियस जो गैदरिंग है वो क्या रहेगा, अभी भी बैन रहेगा। अभी भी आप ये सारी चीज़ें, मेट्रो सर्विस जो है वो भी बंद रहेगा, cinema halls, gym, swimming pool, theatre, bars, social और रिलीजियस जो गैदरिंग है, जमा होना, ये सारी चीज़ें अभी नहीं किया जाएगा। तो ये सभी चीज़ें अभी बैरिड है। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन थे lockdown 5 के रिलेटेड। इस पर स्टॉक मार्केट का क्या रिएक्शन होता है वो उसको आपको देखना है। तो अब चलते हैं हम इसका और भी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि 31 जुलाई तक गाइडेंस दिया गया है। जो कंटेनमेंट जोन है उसमें lockdown रहेगा। जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अपने अनुसार से डिसीजन वो ले सकते हैं कंटेनमेंट जोन में। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि Tamil Nadu extended lockdown till July 31, strict curbs in Chennai. तो मतलब चेन्नई में काफ़ी रिस्ट्रिक्ट रूल है और 31 जुलाई तक तमिलनाडु अपना एक्सटेंड कर चुका है, महाराष्ट्र भी एक्सटेंड कर चुका है। तो ये सारे बैड न्यूज़ है जो कि स्टॉक मार्केट के लिए। और उसके बाद और सारे जो स्टेट है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट जिसको मतलब छूट दिया गया है अपना जब तक चाहे वो अपना जो भी डिसीजन है वो ले सकते हैं। तो सारे स्टेट को ये दिया गया है। और जो इस पर डिटेल एक्सप्लेनेशन है जो हमारे प्राइम मिनिस्टर कल जो है 30 जून को आएंगे और वो बताएंगे कि जो फर्दर मतलब आगे क्या करना है, कहाँ कहाँ lockdown को एक्सटेंड करना है, क्या चीज़ ओपन रहेगा, क्या चीज़ क्लोज होगा। तो डिटेल में जो एक्सप्लेनेशन है वो कल आएगा। तो ये था कि अभी lockdown फिलहाल के लिए एक्सटेंड मतलब बढ़ा दिया गया है, आगे का गाइडलाइंस यही है, कंटेनमेंट जोन में 31 जुलाई तक lockdown रहेगा। तो ये एक बुरी खबर थी, साथ साथ पॉजिटिव खबर ये भी है, इसे हम अनलॉक 2 भी कह सकते हैं, क्योंकि अब जो कंटेनमेंट जोन है उसको छोड़ करके और सभी जगह काफ़ी छूट दी गई है और सारी एक्टिविटी लगभग स्टार्ट हो जाएगी, सिर्फ गैदरिंग को छोड़ करके। और जो मास्क पहनना है, मास्क पहनना मैंडेटरी कर दिया गया है। आप जहाँ भी जाएँ मास्क पहन के जाएँ, तो आपको भी अपना खुद को सुरक्षित रखना है, दूसरों को भी सुरक्षित रहने का सलाह देना है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।